हेलो क्रिप्टो बडी, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं एक डिसेंट्रलाइज्ड फाइनेंस प्रोजेक्ट के बारे में, एक डिफी के ऐसे प्रोजेक्ट के बारे में जो ए आई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर काम करता है। और इस एक प्रोजेक्ट में आपको इतने सारे फीचर्स मिलेंगे जो शायद आज से पहले किसी दूसरे प्रोजेक्ट में आपने नहीं देखे होंगे। जैसा आप जानते हैं कि हम लोग हमेशा ऐसे हिडन प्रोजेक्ट के बारे में बताते रहते हैं जो आपके लिए बेनिफिशियल हो, तो उसमें से ही एक प्रोजेक्ट के बारे में आज डिस्कस करेंगे, हर एक फीचर्स को इस्तेमाल करके देखेंगे और देखेंगे कि कैसे ये आपके और हमारे लिए बेनिफिशियल हो सकता है। तो इस टाइम पे हम इस प्रोजेक्ट की वेबसाइट के ऊपर, जिसका नाम है SingularityDAO, SingularityDAO के बारे में अगर हम बात करें, यहाँ पे ये एक ए आई डिफी का प्रोजेक्ट है। इसकी सारी डिटेल्स आपको इनकी वेबसाइट के ऊपर मिलेगी। यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो इनका जो कैलेंडर है, यानी कि पिछले कुछ सालों में, पिछले कुछ महीनों में इन्होंने क्या क्या किया है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। उसके बाद आपको आना पड़ेगा इनके ब्लॉग के ऊपर। इनके ब्लॉग ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि ब्लॉग जब आप पढ़ेंगे तो आपको इस प्रोजेक्ट की काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो यहाँ पर मिल जाएंगी। यहाँ पे डायना सेट के ऊपर क्लिक करते हैं। आ, इनका वैसे तो अगर आप वेबसाइट के ऊपर जाएंगे तो वाइट पेपर भी अभी थोड़ा सा हम स्टडी करेंगे, उसके बारे में भी जानेंगे। तो यहाँ पे डायना बीटा अपडेट जो बारह जनवरी को इन्होंने दिया था, सेवन मिनट्स का रीड है, इसको एक बार हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे SingularityDAO के बारे में इन्होंने लिखा हुआ है, Singularity DAO is a DeFi protocol design to remove the stress of choosing which project to invest in, the fear of market cycle, bear, down trends and volatility. तो यहाँ पे बेसिकली SingularityDAO को बनाने का जो मकसद है वो मकसद ये है कि बाज़ार में जब हम क्रिप्टो में ट्रेड करने के लिए जाते हैं तो हमें ये नहीं पता होता कि हमें कौन से प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना चाहिए और जो बेयर हैं वो कब शुरू हो रहा है, डाउन ट्रेंड कब शुरू हो रहा है, और जब अप एंड डाउन्स आते हैं तो उसके बीच में हम लोग कैसे बेचें। तो इस मामले में जब हम अपने पोर्टफोलियो को मैनेज नहीं कर पाते तो यहाँ पे जो SingularityDAO है वो हमारी हेल्प करता है। SingularityDAO की अगर हम बात करके चलें, ये डिफी टू पॉइंट ओ से करीबन थ्री पॉइंट ओ की तरफ बढ़ चुके हैं और जो इनके सी ई ओ फाउंडर हैं सिंगुलैरिटी नेट के और सी ई ओ और SingularityDAO के, ये लोग जो हैं ये आपस में और डिस्कस करके कुछ ऐसे ट्रेडिशनल जो टूल्स हैं उनको यहाँ पे साथ में लेके आए हैं। और आप जैसे जैसे इसको और आर्टिकल को आगे पढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको एक वर्ड बार बार यूज़ होगा, that is डायनासेट। अब डायनासेट को जब आप स्टडी करते हैं, a dynaset is a dynamically managed set of assets, यानी कि यहाँ पे कुछ ऐसे क्रिप्टो के सेट्स बनाए हुए हैं जैसे U S D T, B T C या B U S D Ethereum, इनके सेट्स बनाए हुए हैं। और अगर आप इनकी वेबसाइट के ऊपर जाके इन सेट्स के अंदर आ, अपनी क्रिप्टो को रखते हैं, सपोज आपके पास एक हज़ार यू एस डी टी हैं, ये चीज़ें हम इनकी वेबसाइट के ऊपर जाके आपको दिखाएंगे भी।
आपके पास एक हज़ार यू एस डी टी हैं, आपने वहाँ एक हज़ार यू एस डी टी रखे हैं, तो इनका जो ए आई सिस्टम है प्लस इनकी जो पर्सनल टीम है वो रेगुलर लेवल के ऊपर वॉच करती है मार्केट सेंटिमेंट्स क्या हैं, चार्ट्स कैसे काम कर रहे हैं, मार्केट का वॉल्यूम क्या है, फियर और ग्रीड कितना चल रहा है। जब ये सारी चीज़ें मैच करने के बाद तो इनका एक ऑटोमेटिकली सिस्टम काम करता है। जैसे इनको लगता है कि बी टी सी इस टाइम पे हाइप लेने वाला है तो इनका सिस्टम ऑटोमेटिकली आपके यू एस डी टी या बी यू एस डी को कन्वर्ट कर देगा बी टी सी के अंदर। तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, ये लिखते हैं for this example let's consider our Dynaset compound of U S D T and B T C. If the indicator that our trading and A I team have set suggest to them that B T C showing sign of price increasing, the tradition uh, trading team of D A M, that is Dynamic Assets Manager of Human and Artificial Intelligence, the exchange U S D C for B T C, मतलब वो आपके U S D C को B T C में बदल देगा। Then wait for B T C to reach the target price point, फिर ये उस टारगेट पॉइंट पे देखते हैं कि कहाँ तक B T C जा सकता है before swiping it back into U S D T, thereby generating alpha. तो अल्फा के बारे में अगर आपने स्टडी करना है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, अल्फा की कंप्लीट डिटेल्स आपको यहाँ पे मिलेंगी। Alpha is a term of use to investing of describe an investment strategy, ability to beat the market of its edge. तो यहाँ पे अल्फा से ये जब ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे निकाल लेते हैं, उसके बाद आपके जो बी टी सी है वो यू एस डी टी में कन्वर्ट हो जाता है, उसकी फीस ये डिडक्ट कर लेते हैं और उसके बदले में जो प्रॉफिट होता है वो आपको मिल जाता है SDAO में। SDAO इनका गवर्नेंस टोकन है, उसके बारे में भी हम सारी डिटेल्स जो हैं वो यहाँ से लेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे काम करती हैं डायनासेट्स। तो इनके टोकन के बारे में भी डिस्कस करते हैं, बैक जाते हैं और इनकी वेबसाइट के ऊपर आने के बाद यहाँ पे आप क्लिक करेंगे ऊपर और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाएगा व्हाइट पेपर। कम्युनिटी पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप Telegram, Twitter, YouTube, Facebook, Instagram, LinkedIn के सारे सोशल मीडिया पे इनको फॉलो कर सकते हैं अपडेट के लिए, क्योंकि बहुत डायनामिक प्रोजेक्ट है। तो व्हाइट पेपर पे क्लिक करते हैं और प्लेटफॉर्म व्हाइट पेपर के ऊपर आते हैं। यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। हालांकि पहले पेज पे ये लोग क्लियर कर देते हैं कि इनका प्रोजेक्ट क्या है, काफ़ी हद तक इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों को बता चुके हैं, बट फिर भी यहाँ पे एग्जीक्यूटिव समरी के अंदर एक पेज पे ही ये अपने पूरे प्रोजेक्ट को क्लियर कर जाते हैं। ये आप जरूर स्टडी कीजिएगा। इसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे, टेबल पे कंप्लीट कंटेंट जो है वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और जैसे स्क्रॉल करके आप और नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको इनके जो टोकनॉमिक्स है उनके बारे में भी पता चल जाएगा।
एन एफ टीज़ के बारे में पता चल जाएगा, डाओ गवर्नेंस के बारे में पता चल जाएगा। बेसिकली चीज़ ये है कि इनका जो टोकन है वो एक बहुत पावरफुल टोकन है जो एक तरीके से इनके प्लेटफॉर्म का गवर्नेंस टोकन है। आप यहाँ पे इससे वोटिंग कर सकते हैं, प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं, प्रोजेक्ट को सबमिट कर सकते हैं और कोई ऐसा प्रोजेक्ट आता है या ऐसा कोई प्रपोजल आता है उस पर आप वोटिंग के राइट्स भी दे सकते हैं और अपनी वोटिंग को आप किसी दूसरे पर्सन को ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे इनके टोकन्स की डिटेल देख लेते हैं। Five percent A G I holders air drop, जो इन्होंने एयर ड्रॉप रखा था वो फाइव परसेंट का था। फार्मिंग के लिए, क्योंकि इस एक प्लेटफॉर्म पे अभी आपको दिखाएंगे कितनी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। फार्मिंग के लिए थर्टी फाइव परसेंट सबसे बड़ा शेयर जो है वो फार्मिंग के लिए रखा है, जो धीरे धीरे रिलीज होगा definitely. Zero point two five percent रखा है कम्युनिटी जो वॉलंटियरली काम करेंगे उनके लिए। फोर्टीन परसेंट रखा है इकोसिस्टम फंड के लिए। केवल three point three three percent इन्होंने सीड राउंड से फेच किया है, बहुत कम अमाउंट जो है उन्होंने सीड राउंड से किया है। प्राइवेट राउंड से भी इन्होंने बहुत कम फंड लिया है, कम्युनिटी सेल से भी बहुत कम। और अगर आप पब्लिक सेल देखेंगे तो पब्लिक में मात्र two point three three percent token ही इनका बाजार के अंदर आया है और इसी वजह से ये जो टोकन है इसका प्राइस डंप नहीं जाएगा। फाइव परसेंट इन्होंने रखा है सिंगुलैरिटी नेट फाउंडेशन के लिए और फिफ्टीन परसेंट रखा है टीम एंड एडवाइज़र के लिए। इनका यूज़ कैसे होगा वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं और कैसे कैसे इनका टोकन रिलीज़ होगा, उस टोकन के रिलीज़ होने की सीड राउंड की भी इन्होंने यहाँ पे लिखी हुई है। वेस्टिंग पीरियड क्या रहेगा, वेस्टिंग पीरियड भी आपने लिखा हुआ है। देखिए twelve month, twelve month, twelve month, तो काफ़ी लंबे टाइम के लिए टोकन होल्ड रहने वाले हैं, इसलिए काफ़ी अच्छे लेवल पे यहाँ पे आपको प्रॉफिट गेन जो है वो मिल सकता है। तो ये कुछ है इस एक प्रोजेक्ट के बारे में। इसके बाद जब आप वेबसाइट के ऊपर जाएंगे तो वेबसाइट पे यहाँ पे आपको इनका कॉन्ट्रैक्ट आप देख सकते हैं। लॉन्च ऐप के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे लॉन्च ऐप इनकी वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे आप इस तरीके से इनकी वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे। ये एक जो वेबसाइट है यहाँ पे आपको बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे। आपको सबसे पहले करना ये है कि सिलेक्ट करना है, क्योंकि ये दो ब्लॉकचेन को सपोर्ट करती हैं, that is Ethereum and B T C. तो अगर आप इथेरियम ब्लॉकचेन को यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, क्योंकि फीस थोड़ी सी ज़्यादा लगती है इथेरियम की। तो आप बी एस सी पे जा सकते हैं। बी एस सी पे जब आप क्लिक करेंगे उसके बाद आप अपने वॉलेट को कनेक्ट करना है। यहाँ पे हम इसको एक बार डिस्कनेक्ट करते हैं। तो आप कनेक्ट पे जब क्लिक करेंगे यहाँ पे आएगा मेटामास्क, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका मेटामास्क यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। अगर आपने वॉलेट चेंज करना है तो आप वॉलेट चेंज कर सकते हैं। हम आपको वो भी करके दिखा देते हैं कि आपने ये सारी प्रोसेस कैसे करनी है। मान लेते हैं कि हम यहाँ पे अपना अकाउंट वन ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम करेंगे कनेक्टेड, ये भी हमारा ऑलरेडी कनेक्टेड है। अपना वॉलेट कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे वॉलेट कनेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे जब क्लिक करेंगे, ये देखिए यहाँ पे वही डायना सेट्स जो हैं वो है। डायना सेट पे जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये डायना सेट्स मिल जाएंगे।
यहाँ पे अभी कंट्रीब्यूशन जो है वो इन्होंने क्लोज़ किया हुआ है क्योंकि ऑलरेडी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी चल रही है, इसलिए यहाँ पे ये डायनासेट क्लोज है। यहाँ पे इथेरियम का डायनासेट आप देख सकते हैं, white Ethereum and U S D C और U S D C white B T C. तो इस तरीके से ये डायनासेट्स हैं जहाँ पे आप ये प्रॉफिट गेन कर सकते हैं और यहाँ से जो प्रॉफिट आता है वो होल्डर्स के बीच में भी जाता है, वो सारी चीज़ें भी अभी आपको दिखाएंगे। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे लॉन्च पैड के ऊपर तो इनका लॉन्च पैड भी है। जैसे आज की डेट में बहुत सारे लॉन्च पैड आपने देखे होंगे, बहुत सक्सेसफुल है, जो नए से नया टोकन मार्केट के अंदर लेके आते हैं। तो यहाँ पे इनका स्वैप प्लेटफॉर्म भी है, यहाँ पे टोकन अपना टोकन भी है और यहाँ पे देखिए ये पूल जो है ये क्लोज हो चुके हैं, सारे इनके पूल सेल हो चुके हैं। यहाँ पे तीन ये हैं और चार अभी तक जो है ये यहाँ पे टोकन लॉन्च कर चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम यहाँ पे चलेंगे लॉन्च पैड के बाद <clears throat> अगेन हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, लॉन्च पैड हो चुका है। ब्रिजिंग की ज़रूरत आज की डेट में बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जैसे मान लेते हैं कि आपने इनका जो टोकन है एस डाओ उसको बाय किया और आप चाहते हैं कि मैं एक ब्लॉकचेन से यानी कि बाइनेंस स्मार्ट चेन से मैं इथेरियम पे लाना चाहता हूं या इथेरियम से बाइनेंस स्मार्ट चेन पे लाना चाहता हूं, तो आपको अपने वॉलेट को कनेक्ट करना है। उसके बाद आपका जो टोकन है उस टोकन को एस डाओ को आप बी एस सी से इथेरियम पे या इथेरियम से बी एस सी, और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पॉलीगॉन को भी ये सपोर्ट कर रहा है। बाकी ब्लॉकचेन भी बहुत जल्दी यहाँ पे सपोर्ट होनी शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पे आप एक टोकन को दूसरी ब्लॉकचेन पे भी इसी एक प्लेटफॉर्म से ला सकते हैं, आपको कहीं पे और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आगे चलते हैं और आगे चल के देखते हैं कि नेक्स्ट फीचर आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा। साथ ही आपको सारी की सारी चीज़ें एक्सचेंज करके भी दिखाएंगे कि कैसे आप टोकन बाय कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए स्वैप है, तो स्वैप पे जब आप क्लिक करेंगे अब आपको इनका एस डाओ जो टोकन है वो अगर बाय करना है तो आप बी एन बी से खरीदना चाहते हैं या किस टोकन से खरीदना चाहते हैं उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। एस डाओ यहाँ पे सिलेक्टेड है, आप यहाँ पे लिखते हैं कि आपको zero point zero two B N B का एस डाओ चाहिए। यहाँ पे आप स्वैप पे क्लिक करेंगे। हालांकि हमने आपके लिए टोकन बाय करके रखे हुए हैं पहले से ही, आपको सारे फीचर्स अपडेट करके भी दिखाएंगे। तो यहाँ पे स्क्रॉल करके जब आप नीचे जाएंगे कंफर्म करते हैं, ये हमारी ट्रांजैक्शन कंफर्म हो चुकी है। यहाँ पे आप देख रहे हैं पेंडिंग ट्रांजैक्शन यहाँ पे आ रही है, क्योंकि बी एस सी चेन के ऊपर है, बहुत फास्ट चेन है, तो कुछ सेकंड के अंदर ही हमारी ट्रांजैक्शन यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास <clears throat> three point four seven S DAO हमने पहले से ही खरीद के रखे हुए। देखिए यहाँ पे ट्रांजैक्शन जो है स्वैप कंफर्म हो चुका है, हमने यहाँ पे कर दिया ओके। तो हमारे पास थ्री हंड्रेड फिफ्टी फोर जो हैं यहाँ पे एस डाओ आ चुके हैं। स्वैप के बाद हम करेंगे प्रोवाइड लिक्विडिटी के ऊपर। अगर आपने आज से पहले कहीं लिक्विडिटी प्रोवाइड करवाई हुई है तो शायद आप लोगों को आइडिया होगा कि यहाँ पे दो टोकन को मर्ज करके हमें वहाँ पे एल पी लिक्विडिटी देनी पड़ती है। तो यहाँ पे हम ऐड कर सकते हैं एस डाओ टोकन और बी एन बी और S DAO B U S D stable coin को भी हम यहाँ पे लिक्विडिटी दे सकते हैं। और लिक्विडिटी प्रोवाइड करवाने के बाद यहाँ पे जो जो प्रॉफिट बनते रहेंगे उनका प्रॉफिट आपके पास आता रहेगा।
यील्ड फार्मिंग आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। यील्ड फार्मिंग के अंदर SDAO और बी एन बी पूल यहाँ पे आप फार्म कर सकते हैं और S DAO B U S D pool भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, वहाँ पे भी आप फार्म कर सकते हैं और फार्मिंग करके भी एक बहुत अच्छे लेवल का रेवेन्यू आप यहाँ से ले सकते हैं। अगली बात करेंगे स्टेकिंग, जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है, जहाँ पे आपको दो टोकन की जगह सिर्फ अगर आप SDAO ही बाय करते हैं, SDAO को ही आप यहाँ पे स्टेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि करीबन तीन लाख चार हज़ार नब्बे SDAO जो है टोटल स्टेक है। हमने थोड़ी देर पहले तैंतीस SDAO को यहाँ पे स्टेक किया था ताकि हम प्रॉफिट दिखा पाएँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास zero point zero one seven के करीब SDAO profit में आ चुका है। अभी जैसे हमने SDAO को बाय किया था, कैसे आप इसको स्टेक कर सकते हैं, उसके लिए आपने क्लिक करना है स्टेकिंग के ऊपर। स्टेकिंग के ऊपर क्लिक करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे है आपके SDAO three hundred fifty four. तो हमने मैक्स पे क्लिक किया। मैक्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्टेक, यहाँ पे हम स्टेक करते हैं। नोटिफिकेशन मेटामास्क का आपके पास आ चुका है और आपने यहाँ पे देनी है कंफर्मेशन। आप इसको करेंगे यहाँ पे कंफर्म। तो हमारी ट्रांजैक्शन ये यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए जा चुकी है। यहाँ पे आप देख रहे हैं पेंडिंग ट्रांजैक्शन आ रही है। SDAO token के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन आपको बताएं। इसकी टोटल सर्कुलेशन सप्लाई जो है वो मात्र दस करोड़ टोकन की है, जिसमें से पैंतीस परसेंट जैसा आपने देखा कि फार्मिंग के लिए और रिवॉर्ड के लिए जो है वो ऑलरेडी होल्ड के ऊपर है। तो यहाँ ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो चुकी है। हम करते हैं यहाँ पे ओके। ओके करने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारे तीन सौ सत्तासी SDAO token जो हैं वो टोटल स्टेक के ऊपर आ चुके हैं और यहाँ पे हमें रेगुलर लेवल पे प्रॉफिट मिलना शुरू हो चुका है। तो ये है यहाँ पे इतने सारे फीचर्स के साथ, जहाँ पे आपको जो डायना सेट्स है वो भी मिलेंगे, ऑटोमेटिकली ट्रेड होते रहेंगे, आपका प्रॉफिट ऑटोमेटिकली यहाँ पे बनता रहेगा अगर आप डायना सेट्स के अंदर जाके इंक्लूड करते हैं। यहाँ पे कमिंग सून आने वाला है। लॉन्च पैड हमने आपको दिखाया, नए से नए टोकन आते रहते हैं, वो सारी इन्फॉर्मेशन इनके सोशल मीडिया पे आपको मिल जाएगी, इसलिए टेलीग्राम पे आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं। ब्रिज में आप टोकन को स्वैप कर सकते हैं, स्वैप के अंदर टोकन आके आप यहाँ पे बाय कर सकते हैं, लिक्विडिटी प्रोवाइड कर सकते हैं, यील्ड फार्मिंग कर सकते हैं और जैसे हमने आपको स्टेक करके दिखाया आप टोकन को यहाँ पे स्टेक भी कर सकते हैं और एक बहुत अच्छी लेवल का यहाँ पे बेनिफिट भी कमा सकते हैं। अब कुछ बेसिक चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। टोकन का प्राइस क्या है, तो हम चलते हैं इस टाइम कॉइन गीको के ऊपर। कॉइन गीको पे SingularityDAO का जो टोकन है उसका प्राइस चल रहा है एक डॉलर थर्टी सेंट्स। बाकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलेगी। इसका टोटल मार्केट कैप आपको मिल जाएगा चार करोड़ अठासी लाख सोलह हज़ार सात सौ सैंतालीस डॉलर का है। ट्वेंटी फोर आवर्स का भी अगर हम यहाँ पे चेक करके चलें तो तकरीबन उन्नीस लाख पाँच हज़ार छः सौ इक्यानवे डॉलर का इसका चौबीस घंटे का वॉल्यूम है। यहाँ पे सर्कुलेशन सप्लाई देखेंगे तो तीन करोड़ सत्तर लाख तैंतीस हज़ार सात सौ छत्तीस टोटल टोकन की इनकी सर्कुलेशन सप्लाई है, जो बहुत ही कम है, करीबन सैंतीस परसेंट है। टोटल सप्लाई दस करोड़ की है और मैक्सिमम सप्लाई है यहाँ पे दस करोड़ की। अगर आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, क्योंकि इस टाइम पे हम जानते हैं कि पूरी क्रिप्टो मार्केट बहुत बुरे तरीके से क्रैश है, लेकिन यहाँ पे अगर आप चेक करेंगे तो SDAO बहुत ज़्यादा डाउन नहीं आया है। एक रफ आइडिया भी मान के चलें, जैसा हमने इस प्रोजेक्ट के बारे में स्टडी किया तो ऐसा लगता है कि इनका ये जो टोकन है वो ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर यानी कि दो हज़ार बाईस के अंदर करीबन करीबन चालीस से पचास डॉलर तक भी पहुंच सकता है, जैसे जैसे इस प्रोजेक्ट की इंफॉर्मेशन मार्केट में आना शुरू होगी। तो आपके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पे आप SDAO को बाय कर सकते हैं, फार्मिंग कर सकते हैं, स्टेकिंग कर सकते हैं, बहुत अच्छे लेवल पे रिवॉर्ड ले सकते हैं। इसके साथ ही जैसा हमने आपको बताया कि यहाँ पे और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, इसलिए प्रोजेक्ट को ज़रूर स्टडी आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये थी इन्फॉर्मेशन एक छोटी सी आप लोगों को इस प्रोजेक्ट के बारे में। उम्मीद है आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन जो है पसंद आई होगी। अगर इन्फॉर्मेशन पसंद आई तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और अगर चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को भी दबाइएगा ताकि इस टाइप की जब भी वीडियो हम आपके लिए लेके आएँ उसकी इन्फॉर्मेशन पहुँच पाए आपके पास सबसे पहले। साथ ही आपके भाई का जो टेलीग्राम चैनल है उसके ऊपर हम फ्री में सेवा करते रहते हैं, यानी कि आपको अलग अलग क्रिप्टो के जो प्राइस हैं वो आपको बताते रहते हैं, कॉल्स आपको फ्री कॉल्स मिल जाती हैं, इसलिए आप हमें वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं ताकि इस टाइप की इन्फॉर्मेशन, इस टाइप की कॉल आपको मिलते रहे और आप भी वहाँ पे बहुत बढ़िया लेवल पे पैसा बनाते रहें। तो ये है आज इस वीडियो के बारे में, SingularityDAO के बारे में। अगला वीडियो भाई आपके लिए लेके आएगा, तब तक के लिए गुड बाय।